जी हाँ डियर स्टूडेंट, इस वीडियो में हम सॉल्व करेंगे वार्षिक परीक्षा सत्र 2022-23 कक्षा पाँचवीं के लिए वैसे अंग्रेजी का आपका क्वेश्चन पेपर जो कि आपका दिनांक 29 मार्च को आपके स्कूलों में लिया जाएगा। जी हाँ स्टूडेंट, इस वीडियो में सेट डी का हम क्वेश्चन पेपर सॉल्व करेंगे जो कि आपके स्कूलों में आपको दिया जाता है। किस तरीके से आपका क्वेश्चन पेपर आएगा, किस पैटर्न में आपका क्वेश्चन पेपर आएगा, सारा कुछ इस वीडियो में आपको पता चल जाएगा। सो इस वीडियो को आपको लास्ट तक ज़रूर देखना है, क्योंकि हम इस वीडियो में कक्षा पाँचवीं अंग्रेजी सामान्य का क्वेश्चन पेपर सॉल्व करेंगे सेट डी का। पूर्णांक इसका रहने वाला आपका 60 अंक का और कुल प्रश्न आपके रहने वाले 24 अंक का। तो यदि आप भी चाहते हैं कि 60 में से 60 नंबर आपके आएँ और आप टॉपर बन के निकलो, तो इस वीडियो को आप लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। देखिए कुछ इस तरीके से आपका क्वेश्चन पेपर आएगा। और इससे पहले मैंने जितने भी आपके क्वेश्चन पेपर प्रोवाइड किए थे, सभी बच्चों के कमेंट आए भर भर के कि सर हमें जो है आपके क्वेश्चन पेपर से क्वेश्चंस फंसे। सो इस वीडियो में भी आपको सेट डी का पूरा क्वेश्चन पेपर हल सहित बताया जाएगा। सो इस वीडियो को आपको अंत तक जरूर देखना है। क्वेश्चन टोटल है 24 मार्क्स 60 और इसका है कक्षा पाँचवीं और ये विषय है आपका अंग्रेजी सामान्य का क्वेश्चन पेपर। यहाँ पर आपको देखिए स्कूल का नाम लिखना है, डाइस कोड लिखना है, परीक्षा केंद्र का नाम लिखना है, परीक्षा दिनांक 29 मार्च 2023 लिखना है। इसके पश्चात देखिए आपका अंकों में यहाँ पर आपको रोल नंबर लिखना है, फिर यहाँ शब्दों में भरना है। देन इसके आगे हम बढ़ेंगे और देखेंगे आपका पूरा क्वेश्चन पेपर किस तरीके से आने वाला है। तो देखिए यहाँ पर आपका निर्देश है, आपको कुछ दो निर्देश आपको दिए गए हैं जिनको एक बार आपको रीड करना है। मूल्यांकनता के उपयोग हेतु कुछ इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं, इनको आपको छेड़छाड़ नहीं करना है। चलिए सीधे क्वेश्चन पेपर की तरफ बढ़ते हैं और देखते हैं आपका क्वेश्चन पेपर। तो सबसे पहले छात्रों आपको यहाँ पर देखिए मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस आएंगे जो आपके एक से लेकर दस तक रहेंगे। एक से दस तक आपके विकल्प वाले क्वेश्चन आपने देखे होंगे अपनी परीक्षा में। सो इसी तरीके से आपको इंग्लिश में भी आएंगे। सो देखिए सबसे इंस्ट्रक्शन है सबसे पहले कि read the questions and write the correct answer from the options given below. इस तरीके से आपको यहाँ पर बोला जाएगा। उसके बाद देखिए इसका पहला प्रश्न क्या है आपका कि what is the plural of monkey. Monkey का प्लूरल क्या होगा? मंकीज होगा, मंकीज हो गया, फिर मंकेट्स हो गया, फिर हेंस होगा। तो सही उत्तर हो जाएगा मंकीज। मंकीज इसका सही उत्तर हो जाएगा, मतलब ए वाला इसका सही उत्तर हो जाएगा। यहाँ पर छात्रों आपके एक नंबर पक्के हो जाएंगे, पूरे में से पूरे नंबर आप लेकर आओगे। बस आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। और देखिए इसके बाद आपका दूसरा प्रश्न है कि rhyming word for light. Rhyming word for light क्या हो जाएगा? मिल्क होएगा, फाइट होएगा, माइन होगा, टू होगा। तो देखिए लाइट फाइट, ये लाइट फाइट जुड़ रहा है। राइमिंग वर्ड जो होते हैं उनके जो है एक उच्चारण में वो जुड़ते हैं। तो आपको यहाँ पर लिखना है फाइट। फाइट इसका सही उत्तर हो जाएगा, राइमिंग वर्ड हो जाएगा टाइट का फाइट, बी वाला उत्तर हो जाएगा। इसके बाद देखिए तीसरा प्रश्न आपके सामने कि opposite for the word happy. Opposite आपका हैप्पी का क्या होगा? ओपन होगा, स्माइल होगा, सैड होगा, फिर एटीट्यूड होगा। सही उत्तर हो जाएगा सैड। सैड इसका जो है आपका अपोजिट वर्ड हो जाएगा, ये आपको लिख देना है। इसके पश्चात देखिए चौथा प्रश्न आपके सामने आ जाएगा कि what is the past from the verb see. See का आपका पास्ट फॉर्म क्या होगा? सैड होगा, सेज होगा, साव होगा, फिर सम होगा। सही उत्तर हो जाएगा साव। साव इसका पास्ट फॉर्म हो जाएगा आपका सी का। सी यानी होता है देखना, साव यानी होता है देखा।
इसके पश्चात देखिए पांचवा प्रश्न क्या है आपका कि rhyming word for toy. Toy का राइमिंग वर्ड इससे पहले भी मैंने आपको बताया, जिसका सिमिलर उच्चारण होता है उसको राइमिंग वर्ड कहा जाता है। तो देखिए मेक होगा, बॉय होगा, वॉ होगा, फिर टेक होगा। तो टॉय का क्या होगा, टॉय का बॉय। तो टॉय का आपको यहाँ पर बॉय लिख देना है, इसका सही उत्तर हो जाएगा। इसके पश्चात देखिए आपका छठा प्रश्न क्या है कि इसमें name the game following in the following images बोला गया है। तो यहाँ पर जो आपको देखिए चित्र में दिखाई गया है जो कौन सा खेल है आपको बताना है। तो देखिए कैरम होगा, कैरम होगा, चेस होगा या फिर क्रिकेट होगा, हॉकी होगा। तो देखिए इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, इसका सही उत्तर हो जाएगा छात्रों आपका हॉकी। ये जो लड़का जो है खेल रहा है ये हॉकी खेल रहा है, सो तो आपको उत्तर लिख देना है हॉकी, मतलब डी वाला उत्तर हो जाएगा। इसके बाद देखिए आपका सातवां प्रश्न आ जाएगा कि व्हाट यू कॉल मुर्गी इन इंग्लिश। मुर्गी को आप इंग्लिश में क्या कहते हैं, पैरोट कहते हैं, डक कहते हैं, हेन कहते हैं या फिर माउस कहते हैं। तो मुर्गी को हेन कहा जाता है, सो इसका उत्तर हो जाएगा हेन। सी वाला इसका सही उत्तर आपको लिखना है। इसके बाद देखिए आपका आठवां प्रश्न क्या है कि opposite word for big. Big का अपोजिट वर्ड मतलब विलोम शब्द हो गया, क्या होगा, बड़ा। बिग यानी होता है बड़ा, तो छोटे को क्या कहेंगे हम लोग, छोटे को क्या कहा जाता है, लॉन्ग कहा जाता है, गुड कहा जाता है, स्मॉल कहा जाता है, बिगेस्ट। तो स्मॉल कहा जाता है, स्मॉल मतलब छोटा होता है। तो सी वाला उत्तर इसका सही उत्तर हो जाएगा। चलिए इसके बाद आपका नौवां प्रश्न हम देख लेते हैं, rearrange it herd little the plant. तो इसको आपको रीअरेंज करना है, तो सही सेंटेंस क्या होगा, herd the little plant. Herd the little plant मतलब बी वाला इसका राइट आंसर है। वीडियो रोककर आप पूरा उत्तर लिख सकते हैं, बी वाला इसका सही उत्तर है। चलिए इसके बाद आपका दसवां प्रश्न आएगा कि past tense of ride. Ride का पास्ट टेंस क्या होगा, गुड होगा, वेक होगा, रॉड होगा, फिर राइडेस्ट होगा। सही उत्तर हो जाएगा रॉड। रॉड जो है इसका पास्ट टेंस हो जाएगा राइड का। राइड मतलब होता है सवारी करना या फिर ड्राइव चलाना। तो इसके बाद देखिए अगला है कि शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस 11 से 20 तक आपके शॉर्ट क्वेश्चंस रहेंगे। चलिए इसके उत्तर हम देख लेते हैं। डायरेक्शन है कि answer the questions given below. Question number 11 है कि write the four sentence about your mother. तो देखिए आपको अपनी मम्मी के बारे में यहाँ पर चार वाक्य लिखना है, तो आपको लिखना है my mother is name is blanks. आपकी मम्मी का नाम जो भी आप यहाँ पर लिख सकते हैं, जैसे आपकी मम्मी मम्मी का नाम मीना है तो आप मीना इस तरीके से लिख सकते हैं, जो भी आप यहाँ पर लिख दीजिएगा। She is a my best friend आपको लिख देना है। She gets up early in the morning, she cooks our meals. इस तरीके से आपको यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 11 का उत्तर लिखना है। वीडियो को रोककर आप पूरा उत्तर नोट कर लीजिएगा। इसके बाद देखिए छात्रों कुछ इस तरीके से बारहवां प्रश्न है कि why do you like your school, give three reasons. आप क्यों अपने स्कूल को पसंद करते हैं, कोई तीन कारण आपको लिखने हैं। सो आपको पहला लिखना है my teachers are very kind to me. दूसरा my school arrange the entertainment programme every month. और तीसरा हो जाएगा I have a lot friend in my school, मतलब मेरे टीचर बहुत दयालु है, हमारे स्कूल में हर महीने जो कार्यक्रम रख करे जाते हैं एंटरटेनमेंट के लिए, और मेरे पास बहुत सारे फ्रेंड हैं मेरे स्कूल में। तो इसके तीन कारण आपको लिख देने हैं।
तेरहवां प्रश्न है कि what is the ancient name of Maheshwar, Maheshwar का प्राचीन नाम क्या था? उत्तर लिखना है in ancient time Maheshwar was known Mahishmati, Mahishmati के नाम से जाना जाता था। तो इस तरीके से तेरहवें प्रश्न का उत्तर आपको लिख देना है महिष्मती। इसके बाद देखिए चौदह नंबर का प्रश्न है कि rearrange the letter to make a meaningful word. Meaningful word बनाने के लिए इनको आपको देखिए रीअरेंज करना है। सो पहले का हो जाएगा नेशन, दूसरे का कंट्री, तीसरे का होम और चौथे का गुड। इस प्रकार से आपको चौदह नंबर के क्वेश्चन का आंसर लिखना है। चलिए इसके बाद देखिए पंद्रहवां नंबर का क्वेश्चन आपके सामने आएगा कि draw the picture of pencil and write a four sentence about it. तो देखिए आपको यहाँ पर पेंसिल का चित्र ड्रॉ करना है, इस तरीके से पेंसिल आपकी हो जाएगी। इसके बाद देखिए इससे रिलेटेड आपको यहाँ पर सेंटेंस लिखना है। तो देखिए सेंटेंस आपको पहला हो जाएगा pencil the basics need of any student, writing, writing with the it makes a student to become a friend. Third हो जाएगा student need a pencil which is smooth और डार्क। चौथा हो जाएगा writing with the pencil can be erased. इस तरीके से हम इसको मिटा सकते हैं। तो आपको यहाँ पर पंद्रहवें प्रश्न का उत्तर ये पूरा लिखना है। चलिए इसके बाद सोलह प्रश्न हम देख लेते हैं, which colour do you like most and why. आप कौन सा कलर सबसे ज़्यादा क्यों पसंद करते हैं और क्यों पसंद करते हैं? तो I love to help in the kitchen, so my favourite colour is the golden, golden brown of a perfect रो, रो, रोटेस पोटैटो। इस तरीके से आपको यहाँ पर सोलह प्रश्न का उत्तर लिखना है। आपका जो है गोल्डन ब्राउन जो है परफेक्ट कलर होगा। इसके बाद देखिए कुछ इस तरीके से write five sentence about the given picture. ये चींटी के बारे में आपको यहाँ पर कितने पाँच सेंटेंस लिखने हैं। सो इस तरीके से आपको पहला है कि दिस एंट या चींटी है, an ant is a small insect या एक छोटा कीड़ा है। तीसरा दे कैन बाइट ये जो चाबता है। इसके बाद चौथा है कि they are found at a home and outside, ये घर में और घर के बाहर पाए जाते हैं। और पांचवा हो जाएगा कि they can be red black और ब्राउन। इस तरीके से आपको लिखना है। ये आपके सत्रहवें प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। इसके बाद देखिए आपका वहाँ पर अठारहवां नंबर का प्रश्न हो जाएगा छात्रों की write a poem on any animal. कोई भी, ए, प-, पशु के ऊपर आपको एक एनिमल लिखना है तो आपको लिखना है donkey donkey old and grey, open your mouth and get gentle bray. इस तरीके से आपको पोएम आपको लिख देनी है एनिमल के ऊपर। ये अठारहवें प्रश्न का उत्तर है। इसके बाद देखिए आपका उन्नीसवां प्रश्न है कि what did the little plant do. Little plant ने क्या किया? सो उत्तर आपको लिखना है कि little plant was buried as a seed underneath the earth and after a long time it came out of his buried and sleepy state. इस तरीके से उन्नीसवें प्रश्न का उत्तर लिखना है, ये पूरा सही उत्तर है। वीडियो रोककर आप पूरा उत्तर लिख सकते हैं। इसके बाद देखिए बीसवां प्रश्न है कि वो ask the little plant to come outside, ये किसने कहा था? उत्तर आपको लिखना है कि the sunshine and the rain drops ask the little plant to wake up, the little plant watched the How was is beautiful wonderful world outside may it be, इस तरीके से आपको लिख देना है। The sun shine and rain drops, इसका मेन आंसर है ये। इस तरीके से बीसवें प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। तो इस तरीके से छात्रों यहाँ पर हमने क्लास फिफ्थ का, क्लास फिफ्थ का इंग्लिश का आपका जो है 29 मार्च का पेपर देखा है। सो इस तरीके से आपका इसी पैटर्न में आपका क्वेश्चन पेपर आएगा। सो उम्मीद है कि वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए ताकि आपके सभी मित्रों की हेल्प हो सके। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी तक चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। सभी पेपर्स आपको यहाँ पर प्रोवाइड करवाए जाएंगे। सो मिलते हैं स्टूडेंट किसी और नई वीडियो में और नए पेपर के साथ। जब तक के लिए टेक केयर, जय हिंद, बाय बाय।